Hey guys, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब? इस कड़ाके की ठंड में और अगर बारिश भी हो रही हो तो पालक Anda बनाया कि नहीं बनाया? नहीं बनाया तो चलो आज बनाते हैं। इसके लिए सबसे पहले यहाँ पे आपको आठ से दस मिनट के लिए पालक को उबाल लेना है और फिर इसे ठंडा होने के बाद ग्राइंड कर लेना है। अंडे भी उबाल लेने हैं आपको, जितने अंडे बनाने हैं। अब यहाँ तेल गरम करना है और उसमें उबले हुए अंडे में इस तरह से कट्स लगाने हैं। फिर इसे फ्राई करना है, डीप फ्राई। फ्लेम मीडियम रखना है आपको। जब डीप फ्राई हो जाए तब इसके ऊपर से थोड़ा सा नमक स्प्रिंकल करें, हल्दी और देगी मिर्च, और इसे पाँच से दस सेकंड्स तक और फ्राई करें। फिर अंडे को निकाल लें। उसी तेल में जीरा, कुछ गरम मसाले जिसमें बड़ी इलायची, छोटी इलायची, लौंग, दो साबुत लाल मिर्च, तेज़पत्ता, आधा छोटा चम्मच हींग, कुछ सेकंड तक फ्राई करें। फिर इसमें कूटा हुआ लहसुन अदरक डालें, उसे भी कुछ 10-15 सेकंड तक फ्राई करें। फिर फिर इसमें बारीक कटा हुआ प्याज दो भुने और उसे गोल्डन होने तक भुने। फिर इसमें डालें टमाटर और टमाटर को एक बार चला दें। फिर इसमें डालें हल्दी, देगी मिर्च दो चम्मच, डेढ़ चम्मच इसमें धनिया पाउडर, एक चम्मच काली मिर्च का पाउडर, आधा चम्मच डालें जीरा पाउडर, नमक स्वादानुसार, आधा चम्मच डालें इसमें गरम मसाला, आधा चम्मच इसमें डालें तीखा वाला लाल मिर्च, क्योंकि मैंने यहाँ पे हरी मिर्च यूज़ नहीं किया इसलिए तो तीखा जितना पसंद हो उतना डालें। फिर इसे भूनें अच्छे से मसालों के साथ। फिर इसमें डालें उबला हुआ ग्राइंड किया हुआ पालक, और जार में काफ़ी लगा है तो थोड़ा पानी डालकर उसे खंगाल के अच्छे से इसमें डालें और इसे भूनें पालक को मसालों के साथ थोड़ी देर के लिए। भूनने के बाद आप इसे इसे इसमें थोड़ा सा कवर कर दें, कवर करके पकाएं तो इस तरह का टेक्सचर आपको मिलेगा जो कि बहुत ही लाजवाब लगेगा देखने में और खाने में तो बात ही क्या। तो अब इसमें मैं डाल रही हूँ पानी, क्योंकि अब इसमें मुझे डालना है फ्राइड अंडे, और पानी मैं थोड़ा थोड़ा करके डाल रही हूँ। मुझे लग रहा था कि मैं आधा ग्लास डालूँ, लेकिन इसमें मैंने लगभग एक ग्लास के जैसा पानी डाल दिया और इसे मिला दिया और इसमें फ्राइड अंडे मैंने डाल दिए हैं। अब इस फ्राइड अंडे के साथ पालक को आपको पकाना है। आप जितना गाढ़ा और रखना चाहते हो या पाँच मिनट भी आप पका सकते हैं। मैंने इसे सात आठ मिनट तक और पकाया है। और ऊपर से इस तरह से जो पालक है, पालक की करी ग्रेवी जो भी बोले, ऊपर से डाल दें और ढक्कन से ढक दें।
तो मैंने सात आठ मिनट और पकाया। सात आठ मिनट के बाद आपको ये टेक्सचर देखने को मिलेगा, जैसा कि आप देख सकते हैं। फ्लेम बंद करें, धनिया का पत्ता ऊपर से खूब सारा डालें और सर्व करें। अगर आपने ये पालक जो है, Anda Palak बना लिया ना, मैं मैं गारंटी के साथ कहती हूँ कि अभी तो आपको देखते ही बनाने का मन करेगा और अगर आपने बना लिया इस तरह से तो आप इसे हर बार अभी पूरी सर्दी में लगभग हर तीसरे चौथे दिन आप इसे ज़रूर बनाना चाहेंगे। Recipe ट्राई कीजिए अच्छा लगे तो लाइक, share, कमेंट, चैनल को सब्सक्राइब। वीडियो देखने के लिए आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद।